आज हम बात करने चल रहे हैं सोल्यूशन में व्हाट इज कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। सही में इसको बोला जाए तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी आप डाइल्यूट सोल्यूशन बोलते हैं, क्योंकि कोलिगेटिव प्रॉपर्टी हम डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए पढ़ते ही हैं। क्या होता है कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, उसको हम पढ़ेंगे अभी। लेकिन अगर हम बात करें, ये सोल्यूशन का दूसरा वीडियो है, ये सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट सोल्यूशन के वीडियो में हमने आपको डिफरेंट कंसंट्रेशन टर्म सिखाया था, जिसमें मोलरिटी क्या है, मोललिटी क्या है, फॉर्मेलिटी क्या है, नॉर्मेलिटी क्या है, और डिफरेंट इक्विवेलेंट वेट को कैलकुलेट करने की ट्रिक सिखाई थी। कैसे इक्विवेलेंट कैलकुलेट करते हैं एसिड का, बेस का, साल्ट का, और डिफरेंट ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट के इक्विवेलेंट वेट को कैसे निकालते हैं, और बहुत सारी चीजें हमने फर्स्ट वीडियो में सिखाई थी। तो आइए बच्चों स्टार्ट करने चल रहे हैं सेकेंड पार्ट ऑफ सोल्यूशन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने जा रहा है, क्योंकि आज हम बात करने चल रहे हैं what is colligative property. Colligative property क्या होती है और कौन-कौन सी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं, क्वेश्चन कैसे आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है नीट के लिए, I T J E के लिए, बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करें। इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं व्हाट इज कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। हमेशा याद रखिएगा, अगर हम कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज की बात कर रहे हैं तो चार तरह की कोलिगेटिव प्रॉपर्टी हमें पढ़नी है। कौन-कौन सी? Osmotic pressure, relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point. ये चार तरह की कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज को हम लोग पढ़ेंगे। और अगर हम आपको बता दें बच्चों, जब भी आप कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज की बात करते हो तो डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए होती है। ये सब चीजें तब तक वैलिड है जब तक का सोल्यूशन कैसा है, डाइल्यूट है। तो अगर आप बात करें कोई भी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी हो, यानी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी प्रॉपर्टीज जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल के, नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल के। लीजिए, सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट पार्टिकल जितने ज्यादा रहेंगे कोलिगेटिव प्रॉपर्टी उतनी ज्यादा होगी, चाहे कोई भी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी हो इन चारों में से। पार्टिकल्स क्या है, चाहे ये एटम हो या आयन हो या मॉलिक्यूल्स हो। कहने का मतलब पार्टिकल का मतलब सब आ गए, एटम हो, आयन हो या मॉलिक्यूल्स हो। किसी भी सोल्यूशन के अंदर, डाइल्यूट सोल्यूशन के अंदर नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल जितने ज्यादा होंगे कोलिगेटिव प्रॉपर्टी उतनी ज्यादा होगी। जैसे सपोज करिए क्वेश्चन लेते हैं, हमने लिया, हमारे पास है 1 मोलर NaCl का सोल्यूशन है, राइट, हमारे पास 1 मोलर CaCl2 का सोल्यूशन है, हम कोलिगेटिव प्रॉपर्टी चेक करना चाहते हैं। हमारे पास है 1 मोलर AlCl3 का सोल्यूशन, हमारे पास है 1 मोलर Al2SO4 का होल थ्राइस एल्युमिनियम सल्फेट, हमारे पास है 1 मोलर K4FeCN का होल 6। लीजिए, हमें चेक करना है इनमें से कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज किसकी ज़्यादा है और किसकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी कम है। तो हमें सब पता है कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स के। जो सोल्यूशन में ज़्यादा सॉल्यूट पार्टिकल देगा उसकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी ज़्यादा आएगी। तो जरा इसको तोड़िए, ये NaCl नमक जब पानी में डालोगे टूट जाएगा, Na प्लस और Cl माइनस, तो यहाँ से हमें कितने पार्टिकल मिलेंगे, 2 पार्टिकल्स। इसको तोड़िए, Ca प्लस टू, एक पर माइनस वन तो दो पर माइनस टू, तो कितने पार्टिकल मिल गए, 2 1 3, 3 पार्टिकल्स। यहाँ पर देखिए, यहाँ से हमें मिल जाएंगे 4 पार्टिकल, यहाँ से 3 2 5, 5 पार्टिकल्स। और यहाँ से देखना, यहाँ से कितने पार्टिकल पाओगे, यहाँ से भी आपको मिल जाएगा 5 पार्टिकल्स। कैसे, जब आप इसको तोड़ोगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस फोर। तो ये पूरा का पूरा एक एनायन है, 1 एनायन और 4 कैटायन, 4 कैटायन और 1 एनायन, तो 4 1 5, कितने पार्टिकल मिल गए, 5। तो आइए, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी ज़्यादा उसकी होगी। अगर हम नंबर दे दें इनका, ये पहला सोल्यूशन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो देखिएगा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी सबसे ज़्यादा किसकी आएगी, चौथे या पांचवें में पार्टिकल सेम है, तो आप ऐसे बोल सकते हैं पांचवें कोलिगेटिव प्रॉपर्टी बराबर है चौथे के, और ये सबसे ज़्यादा भी है। इसके बाद तीसरा, इसके बाद दूसरा और लास्ट में पहला। लीजिए, ये क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। डेल्टा क्या है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी का डिक्रीजिंग ऑर्डर आ गया। तो आइए बच्चों, इन चार कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में से सबसे पहले हम वन बाय वन करके पढ़ेंगे और पहली कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डिस्कस करने चल रहे हैं वो है ऑस्मोटिक प्रेशर। अगर आपको ऑस्मोटिक प्रेशर पढ़ना है तो इसमें एक चीज आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है, वो है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, जिसको शॉर्ट में हम बोलेंगे एसपीएम।
सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। ये एक फिजिकल केमिकल मेम्ब्रेन होती है, आर्टिफिशियल भी होती है और नेचुरल भी होती है। जैसे आप देखिए आपकी स्किन पर ये जिससे पसीना आता है बाहर, ये मेम्ब्रेन भी कैसी मेम्ब्रेन है? ये मेम्ब्रेन भी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, ये एसपीएम है। और इसकी सबसे बड़ी खूबी है, जब भी जो अगर एसपीएम असली है तो एसपीएम की खासियत है इससे हमेशा केवल सॉल्वेंट पार्टिकल ही जा सकता है इस पार से उस पार। यानी ये सॉल्वेंट पार्टिकल को तो अलाउ करती है, लेकिन सॉल्यूट पार्टिकल को जाने का परमिशन नहीं है। अलाउ ओनली सॉल्वेंट पार्टिकल नहीं करेगी, किसी भी हाल में सॉल्यूट को जाने की परमिशन नहीं है। एसपीएम केवल और केवल सॉल्वेंट पार्टिकल को ही परमिट करता है। अगर हम इसका कोई एग्जाम्पल की बात करें, नेचुरल तो आप जान ही रहे हैं आपकी स्किन पर या जो भी नेचुरल मेम्ब्रेन्स हैं वो एसपीएम का काम करती हैं। लेकिन अगर आर्टिफिशियल की बात करें तो यह है C U two F E C N का होल सिक्स, लीजिए कॉपर फेरोसाइनाइड इसको बोलते हैं, चॉकलेट ब्राउन कलर का होता है। अब बच्चों आपको ऑस्मोटिक प्रेशर पढ़ने के लिए एक तो जरूरत था एसपीएम को जानना, जो आपने जाना, दो चीजें और जानना, वैसे तो एक ही चीज जानना है लेकिन दो चीजें आप और जान लो। एक है डिफ्यूजन, डिफ्यूजन, और दूसरा है ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस। तो ध्यान रहे डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस दोनों को एक बार में समझ लीजिए। जो डिफ्यूजन होता है ये सॉलिड लिक्विड गैस सब में होता है, पहली चीज। डिफ्यूजन सॉलिड में होगा, लिक्विड में होगा, गैस में होगा, सब में होगा। लेकिन ऑस्मोसिस केवल लिक्विड या सॉल्वेंट में या सॉल्यूशन में ही होता है, बस। ऑस्मोसिस सॉल्यूशन में होगा, डिफ्यूजन सॉलिड लिक्विड गैस सब में होगा। दूसरी बात, जो डिफ्यूजन है और जो ऑस्मोसिस है इनमें सबसे बड़ा अंतर है कि डिफ्यूजन होने के लिए किसी मेम्ब्रेन की जरूरत नहीं पड़ती है। डिफ्यूजन विथआउट मेम्ब्रेन, यहां कोई सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ऑस्मोसिस विथआउट सेमी परमेबल मेम्ब्रेन नहीं हो सकता, यानी ऑस्मोसिस कराने के लिए एसपीएम का होना अनिवार्य कंडीशन है। दूसरी चीज, तीसरी बात, जो डिफ्यूजन है ये ऑल डायरेक्शन में होता है, कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं है, कहीं भी हो सकता है। लेकिन जो ऑस्मोसिस है ये फिक्स डायरेक्शन में होती है, ये सारे डायरेक्शन में नहीं होती है। तो ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन आप अच्छे से समझ गए। तो आइए अब हम खेलना चाहेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर के साथ। बच्चों क्या होता है ऑस्मोटिक प्रेशर? कहते हैं it is a external pressure applied on solution To prevent the osmosis. मान लो कोई सोल्यूशन है, आप उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल प्रेशर लगाओ, बाहर से प्रेशर अप्लाई करो जिससे ऑस्मोसिस रुक जाए। ऑस्मोसिस क्या था? Flow of solvent from lower concentration to their higher concentration. Lower concentration से सॉल्वेंट का हायर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना ऑस्मोसिस था। तो एक प्रेशर अप्लाई करो जिसके वजह से ये ऑस्मोसिस रुक जाए एसपीएम के थ्रू जो हो रहा था। सपोज करिए हम आपको दिखाते हैं एसपीएम, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, और सेमी परमेबल मेम्ब्रेन केवल सॉल्वेंट को अप्लाई करेगा, जाने की परमिशन देगा। ये है हमारे पास सॉल्वेंट और ये है हमारे पास सॉल्यूशन। तो हमें एक बात पता, अगर ये सॉल्वेंट है जिसका कंसंट्रेशन लो कंसंट्रेशन है और ये सॉल्यूशन है यानी इसमें सॉल्यूट भी है, तो ये हायर कंसंट्रेशन है। तो लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ ये सॉल्वेंट पार्टिकल जा रहे हैं, लोअर से हायर की तरफ। अब हम क्या करेंगे, यहां पर अब हम एक प्रेशर लगा रहे हैं उसके ऊपर, और हम इतना प्रेशर लगा देंगे जो ये ऑस्मोसिस हो रहा है, ऑस्मोसिस हो रहा है, इस ऑस्मोसिस को रोक दे, ऑस्मोसिस होना बंद हो जाए प्रेशर की वजह से, उसी को हम बोलेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर। यानी वो प्रेशर, वो एक्सटर्नल प्रेशर जो ऑस्मोटिस के फिनोमेना को रोक दे, उसे हम बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। क्योंकि कई बार ऑस्मोसिस आप अपने घरों में भी करवा के देख सकते हो। आप एचसीएल का सोल्यूशन लो, एचसीएल का लो, उसमें एक अंडा डाल दो, एक थोड़ी टाइम के बाद देखो डाइल्यूट आपका अंडा ब्रश कर जाएगा, क्योंकि आपका एचसीएल का सोल्यूशन डाइल्यूट सोल्यूशन था। अंडे को डाला, मोमेंट हुआ, ऑस्मोसिस हुआ और आपका अंडा ब्रेक कर जाएगा। कई बार होता क्या है, आइसोटॉनिक सोल्यूशन है, हाइपरटॉनिक सोल्यूशन है, हाइपोटॉनिक सोल्यूशन है, आगे हम लोग बातें करेंगे। कभी हम उसमें किशमिश डालेंगे, कभी अंगूर डालेंगे, सब डाल के आपको दिखाएंगे, परेशान नहीं होना है। Want of theory of dilute solution क्या कहता है कि जैसे कोई गैस का मॉलिक्यूल होता है क्लोज कंटेनर के अंदर, उस पर जितने गैस के नियम कानून लगते हैं, सारे लॉज लगते हैं, वो ठीक ऐसे ही अप्लाई होने लगेंगे। अगर कोई डाइल्यूट सोल्यूशन है, उसके अंदर सॉल्यूट पार्टिकल है, तो वो भी गैस मॉलिक्यूल की तरह व्यवहार करने लगता है। अगर वो गैस मॉलिक्यूल की तरह व्यवहार कर रहा है सॉल्यूट पार्टिकल, तो उसके ऊपर सारे गैस के रूल्स रेगुलेशन हम लगाएंगे, गैस के सारे लॉज लगेंगे, गैस के सारे नियम लगेंगे। तो यहां से अगर हम एक इक्वेशन देखते हैं, PV equal to NRT, ये किसके लिए होता है? आइडियल गैस के लिए। ये आइडियल गैस इक्वेशन है। लेकिन अगर हम डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए बना रहे हैं इक्वेशन, तो सॉल्यूट पार्टिकल गैस की तरह बिहेव करेगा, तो ये होगा pi V equal to N S T. ठीक, यहां से ये फार्मूला आ गया।
एन क्या है? नंबर ऑफ मोल। तो जरा खोल देते हैं, pi V is equal to weight upon molecular weight S into T. अभी सबका मतलब बताएंगे कि इसका क्या मतलब है, या इसी फार्मूले को कई बार ऐसे भी लिखते हैं। तो यहां से अगर हम पाई को अलग कर लें, पाई क्या है? ऑस्मोटिक प्रेशर, तो W S T by V. तो हमारे पास एक फार्मूला और आ गया। और कई बार ऐसे भी लिख लेते हैं, pi equal to C R T, C R T, pi V equal to N S T या pi equal to C R T. R क्या है? Gas constant, gas constant. तो यहां से अगर सबके मतलब की बात करें तो पाई क्या है? Osmotic pressure, osmotic pressure. V क्या है? वी है that volume. एन क्या है? Number of mole, number of mole. S क्या है? सॉल्यूशन कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है zero point zero eight two one litre ATM mole inverse kelvin inverse. और टी यहाँ पर क्या है? एब्सोल्यूट टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, लेकिन किसमें रखना है? केल्विन। तो बच्चों आज की वीडियो यहीं पर रखते हैं। इसके बाद हम लोग ऑस्मोटिक प्रेशर के एप्लीकेशन के साथ खेलेंगे। इसके बाद डिफरेंट कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज आती जाएंगी और सारे नेक्स्ट वीडियो आते रहेंगे। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।